जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी current affairs की क्लास पर। मैं हूं आप सभी का Raja Gupta. एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आप सभी के सामने हाजिर हूं। डेली 10 एम की टॉपिक वाइज सीरीज को हम कंटिन्यू कर रहे हैं। देखिए यहां पर आज का जो हमारा सेशन होने वाला है वो राज्यों की प्रमुख योजनाओं से संबंधित है। इससे हर एग्जाम में एक से दो नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम यहाँ पे पार्ट वन को डिस्कस कर रहे हैं, कल हम पार्ट टू को भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ग्रामीण आवास न्याय योजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई है? रूरल हाउसिंग न्याय योजना has been launched in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा, इस योजना को छत्तीसगढ़ राज्य में स्टार्ट किया गया है। कहां पर स्टार्ट किया गया है? छत्तीसगढ़ राज्य में स्टार्ट किया गया है। देखिए किसके लिए स्टार्ट किया गया है, तो गरीब वर्ग के लोगों के लिए यह योजना को स्टार्ट किया गया है। दोस्तों जो गरीब परिवार हैं उनको आवास दिया जाएगा और इसलिए ग्रामीण आवास न्याय योजना को स्टार्ट किया गया है। दोस्तों इस योजना के तहत जितने भी यहां पर एलिजिबल फैमिलीज हैं उनको तीस हजार आवास दिए जाएंगे, ये टारगेट बनाया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने आबुआ आवास योजना की घोषणा की है? Which state chief minister has announced Abua Awas Yojana? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा झारखंड। इसका सही उत्तर हो जाएगा झारखंड। तो झारखंड राज्य ने आबुआ आवास योजना की घोषणा की है। दोस्तों इस योजना के तहत क्या किया जाएगा, तो जितने भी जरूरतमंद हैं या फिर जो क्वालिफाइड लोग हैं, जो एलिजिबल लोग हैं, उनको यहाँ पर तीन कमरे का घर मिलेगा। इसमें जो पहला कमरा होगा माता पिता के लिए होगा, दूसरा कमरा बेटा बहू के लिए होगा और बच्चों के लिए अलग कमरा होगा। दोस्तों यहाँ पर झारखंड के जो सीएम है इनका क्या नाम है? हेमंत सोरेन नाम है। क्या नाम है इनका? हेमंत सोरेन नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई है? Indira Gandhi smartphone scheme has been launched in which state? तो दोस्तों इसे लॉन्च किया गया राजस्थान राज्य में। कहां पे लॉन्च किया गया है? राजस्थान राज्य में लॉन्च किया गया है। देखिए सीएम अशोक गहलोत जी ने जयपुर में इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना का शुभारंभ किया है। इसके तहत क्या किया जाएगा दोस्तों, तो राज्य की जो 1.3 करोड़ महिलाएं हैं उनको तीन साल के डेटा के साथ मुफ्त स्मार्टफोन दिया जाएगा। दोस्तों इस क्लास की पीडीएफ के लिए आपको Raja Gupta current affairs Telegram channel join करना होगा। आप सर्च करेंगे at the rate Raja Gupta current affairs तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। वहां से ज्वाइन होकर के रेगुलरली हर इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए आप यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमारा Studykar Application है, आप Studykar Application को ज्वाइन करिएगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड करना है और यहाँ पर आप जाएंगे पीडीएफ क्लास नोट्स, जहां पर आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट ई बुक्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
लेक लड़की प्यारी बेटी योजना किस राज्य में शुरू की गई है? लेक लड़की प्यारी बेटी scheme has been launch in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य में लेक लड़की प्यारी बेटी योजना स्टार्ट की गई है। तो दोस्तों इस योजना के तहत क्या किया जाएगा, जो परिवार की परिवार में बालिका का जन्म होगा उसके ठीक जन्म के बाद उसे पांच हजार रुपए मिलेंगे। जब वो फर्स्ट क्लास में पहुंचेगी तो उसे छह हजार रुपए मिलेंगे, जब वो सिक्स क्लास के बाद सात हजार रुपए मिलेंगे और इलेवेंथ क्लास के बाद उसे एट थाउजेंड रुपीज मिलेगा और अठारह वर्ष की आयु पूरी करने पर पचहत्तर हजार रुपए तक इनको मिलने वाला है। तो दोस्तों अठारह वर्ष पूर्ण होने पर बालिका को टोटल 1.01 लाख रुपए का फायदा होने वाला है। देखिए कौन सी फैमिली है जिनको ये ये फायदा मिलेगा, तो एक लाख रुपए तक की जिनकी वार्षिक आय है ऐसे परिवार पर यह स्कीम लागू होने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुभ यात्रा योजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई है? Shubh Yatra scheme was launched in which state? तो देखिए फ्रेंड्स, केरल राज्य में शुभ यात्रा योजना को स्टार्ट किया गया है। कहां पर? केरल राज्य में। देखिए केरल राज्य में इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य है जो राज्य के विदेशी प्रवासी हैं यानी फॉरेन माइग्रेंट्स हैं उनको हेल्प प्रदान की जाएगी, उनको फाइनेंशियल हेल्प प्रदान की जाएगी, दो लाख रुपए तक का वित्तीय मदद प्रदान किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कलैगनार महिला अधिकार निधि योजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई? Kalaignar women's right fund scheme has been launch in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में कलैगनार महिला अधिकार निधि योजना को स्टार्ट किया गया है। तो दोस्तों इस योजना के तहत क्या होगा, जितने भी एलिजिबल पात्र महिलाएं हैं, लाभार्थी हैं, उनके खाते में हर महीने एक हजार रुपए जमा किए जाएंगे, डिपॉजिट किए जाएंगे। अगला प्रश्न आइए देखते हैं, जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना कहां पर शुरू की गई है? तो दोस्तों इसे दिल्ली में स्टार्ट किया गया। कहां पर? दिल्ली में स्टार्ट किया गया है। अब आइए समझते हैं कि इस स्कीम का मकसद क्या है। तो दोस्तों इस मकसद, इस स्कीम का मकसद ये है कि जो भी कोचिंग प्रोवाइड कर, कराया जाएगा निःशुल्क प्रोवाइड किया जाएगा और उस भुगतान को जो है सरकार देगी, सरकार इसका वहन करेगी। तो यहाँ पर इसके तहत पाठ्यक्रम अवधि के दौरान पच्चीस रुपए प्रति माह स्टाइपेंड उनके बैंक खातों में प्राप्त होगा। मिशन शक्ति स्कूटर योजना किस राज्य में स्टार्ट की गई है, शुरू की गई है? Mission Shakti scooter scheme has been launched in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा इसे उड़ीसा राज्य में स्टार्ट किया गया है। कहां पर? उड़ीसा राज्य में। देखिए इसके तहत क्या किया जाएगा, जो भी स्कूटर यहां पर खरीदेंगे महिलाएं उनको एक लाख रुपए तक का ब्याज मुक्त ऋण प्रदान किया जाएगा। तो इसका उद्देश्य है राज्य सरकार जो है उड़ीसा में फेडरेशन नेताओं, सामुदायिक सहायता कार्यकर्ताओं को स्कूटर यहाँ पे देगा, एक लाख रुपए तक का ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने रहा, शक्ति योजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई है? Shakti Yojana has been launch in which state? तो देखिए शक्ति योजना को कर्नाटक राज्य में स्टार्ट किया गया। कहां पर? कर्नाटक राज्य में स्टार्ट किया गया। इसके तहत क्या किया जाएगा? कर्नाटक में मुफ्त बस की सवारी प्रदान की जाएगी और 42 लाख से अधिक महिलाओं को इसका फायदा होगा। नेक्स्ट है, गृह लक्ष्मी योजना किस राज्य में शुरू की गई है? Grih Lakshmi Yojana has been launched in which state? तो दोस्तों इसे भी आप याद रखिएगा, कर्नाटक राज्य में गृह लक्ष्मी योजना स्टार्ट किया गया है। इसके तहत जो घर की मुखिया महिलाएं होंगी उनको हर महीने दो हजार रुपए की मासिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। किस राज्य में नंदिनी कृषक समृद्धि योजना स्टार्ट की गई? In which state has Nandini Krishak Samriddhi Yojana has been launched? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में नंदिनी कृषक समृद्धि योजना स्टार्ट की गई है। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा क्या मकसद है? तो जितने भी राज्य में मवेशियां हैं, ठीक है, उनकी नस्ल में सुधार करना, दूध उत्पादन को बढ़ावा देना, इस उद्देश्य से उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा नंदिनी कृषक समृद्धि योजना स्टार्ट की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना शुरू की गई है? मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना has been launched in which state? तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना स्टार्ट किया गया है। देखिए इसका जो मकसद है, फसल बर्बाद कर दी जाती है आवारा जानवरों की वजह से, तो आवारा जानवरों से बचाने के लिए मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना स्टार्ट की गई है। हाल ही में एक जिला एक खेल योजना किस राज्य में लॉन्च हुई है? One district one sports scheme has been launched in which state? तो फ्रेंड्स ये यूपी राज्य में, उत्तर प्रदेश राज्य में एक जिला एक खेल योजना को स्टार्ट किया गया है। देखिए यहां पर उत्तर प्रदेश में टोटल 75 डिस्ट्रिक्ट हैं, 75 जिले हैं, तो सभी जिलों में लोकप्रिय खेलों को प्रोत्साहित करना, प्रमोट करना इसका मकसद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रहा, किस राज्य में मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना शुरू की गई? मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना has been launched in which state? तो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश राज्य में सीखो कमाओ योजना शुरू की गई है और इसकी शुरुआत 22 अगस्त 2023 को एमपी के सीएम शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा स्टार्ट की गई है, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। दोस्तों इस योजना के तहत जो काम सिखाया जाएगा और काम सिखाने के बदले यहाँ पर 8 से दस हजार रुपए स्टाइपेंड भी दिया जाएगा। मो घर आवास योजना हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई है? Mo Ghar Awas Yojana has been launch in which state? तो देखिए मो घर आवास योजना को उड़ीसा राज्य में स्टार्ट किया गया। कहां पर? उड़ीसा राज्य में से स्टार्ट किया गया है। दोस्तों राज्य के जो लोग हैं अपने घरों को अपग्रेड करा सकते, पूरा करा सकते हैं और उसके लिए यहां पर वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। एक पंचायत एक खेल का मैदान योजना किस राज्य में शुरू किया गया है?
One panchayat one playground scheme has been launched in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा केरल। केरल राज्य में एक पंचायत एक खेल मैदान योजना स्टार्ट की गई है। राज्य में खेलों को बढ़ावा देने के लिए यह योजना स्टार्ट की गई है। मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना किस राज्य में शुरू की गई? मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना was launched in which state? तो देखिए फ्रेंड्स, उत्तराखंड राज्य में मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना स्टार्ट की गई है महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए। नंदन कानन योजना किस राज्य में शुरू की गई? नंदन कानन योजना has been launched in which state? तो फ्रेंड्स राजस्थान राज्य में नंदन कानन योजना स्टार्ट की गई है। देखिए इस योजना के तहत पीपल, आंवले, कल्प वृक्ष आदि जो है उसके पौधे लगाए जाएंगे मंदिरों की जहां पे जमीन होगी और वहां पे उसे सुसज्जित किया जाएगा, वहां पे पूरी गार्डनिंग की जाएगी, उसे डेवलप किया जाएगा और संरक्षित किया जाएगा। लाडली बहना योजना किस राज्य में शुरू की गई? Ladli Behna scheme has been launch in which state? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश राज्य में लाडली बहना योजना स्टार्ट किया गया है। दोस्तों इस योजना के माध्यम से एमपी के जो गरीब और साथ ही साथ दोस्तों यहां पर देखें मध्यम वर्गीय परिवार हैं, उनकी बहनों को एक हजार रुपए हर महीने दिया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओरुनोदोई 2.0 योजना किस राज्य में शुरू की गई है? Orunodoi 2.0 scheme has been launched in which state? तो फ्रेंड्स असम राज्य में ओरुनोदोई 2.0 योजना स्टार्ट की गई है। तो दोस्तों गरीबी को समाप्त करने के लिए, पॉवर्टी को एलिमिनेट करने के लिए यह योजना स्टार्ट की गई है। स्टाइपेंड योजना किस राज्य में हाल ही में स्टार्ट की गई? Stipend scheme has been launch in which state? तो फ्रेंड्स केरल राज्य में स्टाइपेंड योजना स्टार्ट की गई है। देखिए यहाँ पे जो जूनियर वकील हैं, कनिष्ठ वकील हैं, जिन्होंने अभी अपनी लॉयरशिप स्टार्ट की है, वकालत स्टार्ट की है, तो उनको यहाँ पे सपोर्ट किया जा रहा है। हर महीने तीन हजार रुपए का उन्हें भुगतान किया जाएगा। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना किस राज्य में शुरू की गई है? मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना has been launched in which state? तो दोस्तों उड़ीसा राज्य में मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना स्टार्ट की गई। शिक्षा के क्षेत्र में योगदान और उत्कृष्टता को बढ़ाने के लिए यह योजना स्टार्ट की गई है। हर घर गंगा जल आपूर्ति योजना हाल ही में किस राज्य से ये संबंधित है, स्टार्ट की गई? तो दोस्तों बिहार राज्य से संबंधित है हर घर गंगा जल आपूर्ति योजना। तो दोस्तों इसका मकसद है बिहार के जितने भी घर हैं सभी घरों में नलों में गंगा का पानी पहुंचाना इसका मकसद है। वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना हाल ही में किस राज्य में स्टार्ट की गई है? तो वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना को यूपी में, उत्तर प्रदेश राज्य में स्टार्ट किया गया है और इसका मकसद है लोकल लेवल पर स्पोर्ट्स को बढ़ाना, ठीक है, स्पोर्ट्समैनशिप को बढ़ाना। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना किस राज्य से संबंधित है जिसे अभी हाल ही में स्टार्ट किया गया है? तो मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना स्टार्ट की गई है। दोस्तों अनाथ बच्चों को यहाँ पे आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, इसका मकसद है।
आसरा पेंशन योजना किस राज्य में शुरू की गई? Aasra pension scheme has been launch in which state? तो फ्रेंड्स तेलंगाना राज्य में आसरा पेंशन योजना स्टार्ट की गई है। इसका उद्देश्य है कल्याणकारी और सामाजिक सुरक्षा बढ़ाना, इसका मकसद है। नमो शेतकारी महासम्मान योजना किस राज्य में स्टार्ट की गई? नमो शेतकारी महासम्मान योजना has been launched in which state? तो फ्रेंड्स ये महाराष्ट्र में नमो शेतकारी महासम्मान योजना स्टार्ट की गई। दोस्तों इसके तहत किसानों को एक साल में छह हजार रुपए का भुगतान किया जाएगा। ठीक है। मो जंगल जमी योजना किस राज्य के द्वारा शुरू की गई है? देखिए जहां भी आपको मो दिखे तो बस आप उड़ीसा राज्य टिक कर दीजिए। तो मो जंगल जमी योजना को उड़ीसा राज्य में स्टार्ट किया गया है। राज्य के जिलों में आदिवासी जितने भाई हैं, वनवासी हैं, उनके बीच में जो उनके फॉरेस्ट राइट्स हैं, जो उनके वन अधिकार है, उसको बढ़ावा दिया जाना इसका मकसद है। पेंगल पथु कप्टू थिट्टम महिला सुरक्षा योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो दोस्तों तमिलनाडु राज्य में पेंगल पथु कप्टू थिट्टम महिला सुरक्षा योजना स्टार्ट की गई है। दोस्तों जो महिलाएं रात को 10 बजे से लेकर सुबह 7 बजे के बीच काम करती हैं, काम से लौटती हैं, तो पुलिस उन्हें सुरक्षा प्रदान की करेगी। एक नंबर दिया गया है, उस नंबर को कॉल करने पर पुलिस अपनी जो परिवहन है यानी जो व्हीकल्स है वो भेजेगी और उन्हें घर तक पहुंचाएगी। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट current affairs, सीखो कमाओ योजना किस राज्य से संबंधित है जिसे अभी हाल ही में स्टार्ट किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित है। यहाँ पर युवाओं को प्रशिक्षित किया जाएगा और साथ में स्टाइपेंड दिया जाएगा। जिन्होंने बारहवीं पास की है उन्हें आठ हजार रुपये मिलेगा, जिन्होंने आईटीआई उत्तीर्ण की उन्हें एट्टी फाइव हंड्रेड रुपीज मिलेगा, डिप्लोमा करने वाले को नौ हजार रुपये और जिन्होंने डिग्री धारण की है उन्हें दस हजार रुपये हर महीने स्टाइपेंड दिया जाएगा। यह है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। दोस्तों आज का क्वेश्चन आपका, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है, हाल ही में किस देश ने टिकटॉक पर बैन लगा दिया, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाइएगा, घंटी वाला बटन दबाइएगा और शेयर करिएगा। और आपको एक और बात बतानी है कि नंदिनी कृषक बीमा योजना किस राज्य में स्टार्ट की गई है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। दोस्तों डेली हम यहाँ पे टॉपिक वाइज टेन एम पर current affairs की सीरीज को चला रहे हैं, आप जरूर ज्वाइन कीजिए, इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं। हमने मंथली मैगजीन लॉन्च की है, टॉपिक वाइज current affairs की ई बुक्स लॉन्च की है, जो आपको हमारे कहाँ पर मिलेगी, हमारे प्ले स्टोर पर मिलेगी। आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करके, प्ले स्टोर को जब आप डाउनलोड करेंगे तो आप यहाँ पर टेस्ट सीरीज देख सकते हैं, ई बुक्स देख सकते हैं, पीडीएफ क्लास नोट्स देख सकते हैं। यहाँ पर आपको डेली अवेल कराया जाएगा। दोस्तों Raja Gupta current affairs Telegram channel है, आप इसे जरूर ज्वाइन कीजिएगा इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। हमारे इंस्टाग्राम हैंडल, ट्विटर हैंडल और इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल है, इन सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों कमेंट बॉक्स पर भी पिन किया गया है, आप इन सभी लिंक्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं कल सुबह दस बजे इसी इंपॉर्टेंट सीरीज के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।